सभी श्री रामचरितमानस कथा प्रेमियों को जय सिया राम राम राम। श्री रामचरितमानस अयोध्या कांड दोहा चौपाई अर्थ सहित पढ़कर सुना रहे हैं दोहा नंबर सात से। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहुस दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम, जय जय राम। इसी समय ये परम मंगल समाचार सुनकर सारा रनिवास हर्षित उठा, जैसे चंद्रमा को बढ़ते देखकर समुद्र में लहरों का विलास आनंद सुशोभित होता है। प्रथम जाय जिन बचन सुनाए, भूषण बसन भूर तिन पाए। प्रेम पुलक तन मन अनुरागे, मंगल कलश सजन सब लागे। सबसे पहले रनिवास में जाकर जिन्होंने ये वचन समाचार सुनाए, उन्होंने बहुत से आभूषण और वस्त्र पाए। रानियों का शरीर प्रेम से पुलकित हो उठा और मन प्रेम में मग्न हो गया। वे सब मंगल कलश सजाने लगी। चौके चार सुमित्रा पूरी, मणिमय विविध भात अतिरूरी। आनंद मगन राम महतारे, दिए दान बहु प्रहकारी। सुमित्रा जी ने मणियों रत्नों के बहुत प्रकार से अत्यंत सुंदर और मनोहर चौके पूरे आनंद से मग्न हुई श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी ने ब्राह्मणों को बुलाकर बहुत दान दिए। पूजी ग्राम देव सुर नागा, कहो बहोर then बलि भागा। जहि विध होए राम कल्याणु, देव दया कर सो वरदानु। उन्होंने ग्राम देवियों, देवताओं और नागों की पूजा की और फिर बलि भेंट देने को कहा। अर्थात कार्य सिद्ध होने पर फिर पूजा करने की मनौती मानी और प्रार्थना की कि जिस प्रकार श्री रामचंद्र जी का कल्याण हो, दया करके वही वरदान दीजिए। गा वही मंगल कोकिल बैनी, विदु बदनी मृग सावक नैनी। कोयल की सी मीठी वाणी वाली, चंद्रमा के समान मुख वाली और हिरन के बच्चे के से नेत वाली स्त्रियाँ मंगल गान करने लगी। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहुस दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम, जय जय राम। राम राज अभिषेक सुने, ही हर से नर नार। लगे सुमंगल सजन सब विधि अनुकूल विचार। श्री रामचंद्र जी का राज्याभिषेक सुनकर सभी स्त्री पुरुष हृदय में हर्षित उठे और विधाता को अपने अनुकूल समझकर सब सुंदर मंगल साज सजाने लगे। तब नर नाह वशिष्ठ बुलाए, राम धाम सिख then पठाए। गुर आगमन सुनत रघुनाथा, द्वार आय पद नावहु माता। तब राजा ने वशिष्ठ जी को बुलाया और शिक्षा समयोचित उपदेश देने के लिए श्री रामचंद्र जी के महल में भेजा। गुरु का आगमन सुनते ही श्री रघुनाथ जी ने दरवाजे पर आकर उनके चरणों में मस्तक नवाया। सादर अर्घ दे घर आने, सूरह भांति पूज सन माने। गहे चरण सिय सहित बहोरी, भोले राम कमल कर जोरी। आदर पूर्वक अर्घ देकर उन्हें घर में लाए और षोडशोपचार में पूजा करके उनका सम्मान किया। फिर सीता जी सहित उनके चरण स्पर्श किए और कमल के समान दोनों हाथों को जोड़कर श्री रामचंद्र जी बोले, सेवक सदन स्वामी आगमनु, मंगल मूल अमंगल दमनु। तथपि उचित जन बोल सप्रीति, पठये काज नास यस नीति। यद्यप सेवक के घर स्वामी का पधारना मंगलों का मूल और अमंगलों का नाश करने वाला होता है, तथा हे नाथ, उचित तो यही था कि प्रेम पूर्वक दास को ही कार्य के लिए बुला भेजते, ऐसी ही नीत है। प्रभुता तज प्रभु कीन सनेहु, भयो पुनीत आज यह गेहु। आयसु होय सो करहु गोसाई, सेवक लह स्वामी सेवकाई। परंतु प्रभु, आपने प्रभुता छोड़कर स्वयं यहाँ पधार कर जो स्नेह किया है, इससे आज ये घर पवित्र हो गया है। गोसाई, हे गोसाई, अब जो आज्ञा हो मैं वही करूँ। स्वामी की सेवा में ही सेवक का लाभ है। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारे। राम सिया राम जय जय राम। सुन स्नेह साने बचन, मुनि रघुवर ही प्रशंस। राम कसना तुम कहो अस हंस बंस अवतंस। श्री रामचंद्र जी के प्रेम में सने हुए वचनों को सुनकर मुनि वशिष्ठ जी ने श्री रघुनाथ जी की प्रशंसा करते हुए कहा कि हे राम, भला आप ऐसा क्यों ना कहें, आप सूर्य वंश के भूषण जो हैं। बरनि राम गुणशील सुभाऊ, बोले प्रेम पुलक मुनि राऊ। भूप सजो अभिषेक समाजो, चाहत then तुम्हें जुबराजो। श्री रामचंद्र जी के गुण, शील और स्वभाव का बखान कर मुनिराज प्रेम से पुलकित होकर बोले, हे राम चंद्र जी, राजा दशरथ जी ने अभिषेक की तैयारी की है, वे आपको युवराज पद देना चाहते हैं। राम करहु सब संयम आजो, जो विधि कुशल निबाह काजू। राम करहु सब संयम आजू, जो विध कुशल निबाह काजू। गुरु सिख देय राय पह गयऊ, राम हृदय यस विस्मय भयऊ। इसलिए हे राम जी, आज आप उपहास, उपवास, हवन आदि विधि पूर्वक सब संयम कीजिए, जिससे विधाता कुशल पूर्वक इस काम को निभाह दे, सफल कर दे। गुरु जी शिक्षा देकर राजा दशरथ जी के पास चले गए। श्री रामचंद्र जी के हृदय में ये सुनकर इस बात का खेद हुआ कि जन्म में एक संग सब भाई, भोजन शयन केल लड़काए। करन वेद उपवीत ब्याहा, संग संग सब भय उछाहा। हम सब भाई एक ही साथ जन्मे, खाना, सोना, लड़कपन के खेल कूद, कंछेदन, यज्ञोपवीत और विवाह आदि उत्सव सब साथ साथ ही हुए। विमल वंश यहो अनुचित एको, बंधु बिहाय बड़े अभिषेको। प्रभु सप्रेम पछतान सुहाए, हरहु भगत मन कै कुटलाए। इस पर निर्मल वंश में यही एक अनुचित बात हो रही है कि और सब भाइयों को छोड़कर राजा अभिषेक एक बड़े का ही मेरा ही होता है। तुलसीदास जी कहते हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र जी का ये सुंदर प्रेम पूर्वक पछतावा भक्तों के मन की कुटिलता को हरण करें। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रबहु से दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। तेहि अवसर आए लखन मगन प्रेम आनंद। सनमाने प्रिय बचन कहे रघुकुल कौरव चंद। उसी समय प्रेम और आनंद में मग्न लक्ष्मण जी आए। रघुकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा श्री रामचंद्र जी ने प्रिय वचन कहकर उनका सम्मान किया। बाजहि बाजने विविध विधाना, पुर प्रमोद नहीं जाय बखाना। भरत आगमन सकल मनावे, आवहु बेग नयन फल पावे। बहुत प्रकार से बाजे बज रहे हैं। नगर के अतिशय आनंद का वर्णन नहीं हो सकता है। सब लोग भरत जी का आगमन मना रहे हैं और कह रहे हैं कि वे शीघ्र ही आवे और राज्याभिषेक का उत्सव देखकर नेत्रों का फल प्राप्त करें। हाट बाट घर गली अथाई, कहाँ परस पर लोग लुगाई। काल लगन भल के तक बारा, पूजय विधि अभिलाष हमारा। बाजार, रास्ते, घर, गली और चबूतरों पर जहाँ तहाँ पुरुष और स्त्री आपस में यही कहते हैं कि कल वो शुभ लग्न मुहूर्त कितने समय है जब विधाता हमारी अभिलाषा पूरी करेंगे। कनक सिंहासन सिय समेता, बैठहि राम होय चित चेता। सकल कह सब होय काले, बिघन मना वही देव कुचाली। जब सीता जी सही श्री रामचंद्र जी सुवर्ण के सिंहासन विराजेंगे और हमारा मन चीता होकर मन कामना पूरी होगा। इधर तो सब ये कह रहे हैं कि कल कब होगा, उधर कुचाली देवता विघ्न बना रहे हैं। तिनहि सुहाय न अवध बधावा, चोरहि चंदनी राति न भावा। सारद बोल विनय सुर करही, बारहि बार पायल परही। उन्हें देवताओं को अवध के बधावे नहीं सुहाते, जैसे चोर को चांदनी रात नहीं भाती। सरस्वती जी को बुलाकर देवता विनय कर रहे हैं और बार बार उनके पैरों को पकड़कर उन पर गिरते हैं। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। विपत हमारी बिलोक बड़े, मातु करें सोई आजू। रामू जाहि बन राजू, तज होय सकल सुर काजू। वे कहते हैं, हे माता, हमारी बड़ी विपत्ति को देखकर आज वही कीजिए जिससे श्री रामचंद्र जी राज त्याग कर वन को चले जाएं और देवताओं का सब कार्य सिद्ध हो। सुन सुर विनय ठाड़ पछताते, भयो सरोज विपिन हिम राती। देख देव पुन कह निहोरे, मातु तोय नहीं थोर हूँ खोरी। देवताओं की विनती सुनकर सरस्वती जी खड़ी खड़ी पछता रही हैं कि हाय, मैं कमल बन के लिए हेमंत ऋतु की रात हुई। उन्हें इस प्रकार पछताते देखकर देवता फिर विनय कर कर कहने लगे, हे माता, इसमें आपको जरा भी दोष ना लगेगा। विस्मय हरस रहित रघुराऊ, तुम जानो सब राम प्रभाऊ। जीव करम बस सुख दुख भागे, जाय है अवध देव हित लागे। श्री रघुनाथ जी विषाद और हर्ष से रहित हैं। आप तो श्री रामचंद्र के सब प्रभाव को जानती ही हैं। जीव अपने कर्म बस ही सुख दुख का भागी होता है। अतएव देवताओं के हित के लिए आप अयोध्या जाइए। बार बार गहे चरण सकोचे, चलिए विचार विबुध मति पूछे। ऊंच निवास नीच कर तूते, देख न सकहि पराय विभूति। बार बार चरण पकड़कर देवताओं ने सरस्वती को संकोच में डाल दिया। तब वो यह विचार कर चली कि देवताओं की बुद्धि ऊँची है, इनका निवास तो ऊँचा है, पर इनकी करनी नीची है, ये दूसरे का ऐश्वर्य नहीं देख सकते। आगिल काज विचार बहोरे, करी है चाह कुशल कवि मोरे। हरस हृदय दशरथ पुर आए, जनुग्रह दशा दुसा दुखदाई। परंतु आगे के काम का विचार करके श्री राम जी के बन जाने का राक्षसों का वध होगा, जिससे सारा जगत सुखी हो जाएगा। चतुर कवि श्री रामचंद्र जी के वनवास के चरित्रों का वर्णन करने के लिए मेरी चाह कामना करेंगे। ऐसा विचार कर सरस्वती हृदय में हर्षित होकर दशरथ जी की पूरी अयोध्या में आई, मानो दुस्सह दुख देने वाली कोई ग्रह दशा आई हो। मंगल भवन अमंगल हारे, तब हुश दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। नाम मंथरा मंदमती, चेरी कैकेयी केर। अजस पिटारी ताहि करे गए गिरामति फेर। मंथरा नाम की कैकेयी की एक मंदबुद्धि दासी थी, उसे अपयश की पिटारी बनाकर सरस्वती उसकी बुद्धि को फेर कर चली गई। बोलो सियावर रामचंद्र की जय।